हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 5 जुलाई से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी PDF आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और दोस्तों, ये जो उत्तर प्रदेश daily current affair का वीडियो है, ये उत्तर प्रदेश के सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स जैसे UPPSC है, RO ARO है, उत्तर प्रदेश शिक्षक भर्ती है यानी सुपर टेट, इसके अलावा यूपी पैट का जो एग्जाम होने वाला है, तो इन सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो को जो है रेगुलर जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन राज्य सरकार, कौन सी राज्य सरकार जो है फैमिली कार्ड जारी करने जा रही है? तो उत्तर प्रदेश सरकार जो है फैमिली कार्ड जारी करेगी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने एएआई यानी एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के साथ समझौता किया? तो उत्तर प्रदेश सरकार ने जो है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के साथ जो है समझौता किया है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट वन ईयर की यानी साल 2021 की अगर आपको PDF ebook डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप इस PDF ebook को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर आपको उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट सिक्स मंथ की PDF ebook डाउनलोड करनी है जो कि जनवरी 2022 से लेकर के जून 2022 तक रहेगी, तो इसकी लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहां से आप ये दोनों PDF ebook डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको इस PDF ebook डाउन को डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस खिलाड़ी ने 19वीं FINA world open water swimming championship में भारत का प्रतिनिधित्व किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, Anurag Singh ने। अगला क्वेश्चन है, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच नौवीं आर्मी टू आर्मी स्टाफ वार्ता का आयोजन कहाँ किया गया? तो देहरादून में जो है इसका आयोजन किया गया भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसने हाल ही में आयोजित उद्यमी भारत कार्यक्रम में रैंप योजना का शुभारंभ किया? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो है रैंप योजना का शुभारंभ किया है। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य के सीकर जिले में रोहिल में यूरेनियम की खोज की गई? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, राजस्थान। और ध्यान रखेंगे, राजस्थान जो है ऐसा तीसरा राज्य बन गया है जहां पर यूरेनियम की खोज की गई। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस व्यक्ति को सीआईआई गुणवत्ता रत्न पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? तो अशोक सूता को जो है 2021 के सीआईआई गुणवत्ता रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन है, नीरज चोपड़ा ने डायमंड लीग में कितने मीटर भाला फेंककर अपना ही नेशनल रिकॉर्ड तोड़ा? तो उन्होंने जो है नवासी दशमलव नौ चार मीटर दूर भाला फेंका और अपना ही नेशनल रिकॉर्ड तोड़ दिया। अगला क्वेश्चन है, एशिया प्रशांत क्षेत्र के शीर्ष 20 स्थायी शहरों की सूची में कितने भारतीय शहर शामिल रहे? तो चार भारतीय शहर जो इसमें शामिल रहे। तो दोस्तों ये थे कल के क्वेश्चंस जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में कहां पर उत्तर प्रदेश प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन कॉन्क्लेव 2022 का आयोजन किया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, लखनऊ में। 3 जुलाई 2022 को लखनऊ में, ध्यान रखेंगे 3 जुलाई 2022 को कहां पर? लखनऊ में अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक कैरी बैग मुक्त दिवस के अवसर पर, यानी दोस्तों 3 जुलाई को जो है एक दिवस मनाया जाता है, कौन सा? अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक कैरी बैग मुक्त दिवस। तो इसी दिवस के अवसर पर जो है इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में उत्तर प्रदेश प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन कॉन्क्लेव 2022 का आयोजन किया गया। इस कॉन्क्लेव की थीम क्या रही? तो थ्री आर, यानी कि आर आर आर, ये इसकी थीम रही। इसका फुल फॉर्म क्या रहेगा? तो रीयूज, रिसाइकिल व रिड्यूस, ये इसकी थीम रही। इस अवसर पर प्रदेश के नगर विकास और ऊर्जा मंत्री द्वारा आगरा के नगर आयुक्त निखिल टीकाराम को सम्मानित किया गया। और दोस्तों ये आपको पता होगा कि 1 जुलाई से जो है पॉलीस्टाइनिन और विस्तारित पॉलीस्टाइनिन सहित अधिसूचित एकल उपयोग वाले जो प्लास्टिक के निर्माण हैं, आयात, स्टॉकिंग, वितरण, बिक्री और उपयोग को 1 जुलाई से 2022 से प्रतिबंधित किया जा चुका है। यानी कि ध्यान रखेंगे 1 जुलाई से जो है जो सिंगल यूज प्लास्टिक थी उनको बंद कर दिया गया है हमारे देश में। तो यहाँ से ध्यान रखेंगे कि 3 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक कैरी मुक्त दिवस होता है और इसी के अवसर पर जो है उत्तर प्रदेश प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन कॉन्क्लेव 2022 का आयोजन किया गया। कहां पर? लखनऊ में इसका आयोजन किया गया। और इसकी थीम क्या रही तो वो भी ध्यान रखेंगे। तो थ्री आर इसकी थीम रही, रीयूज, रिसाइकिल व रिड्यूस। दोस्तों लखनऊ की बात करें तो लखनऊ से क्वेश्चन ध्यान रखेंगे कि लखनऊ का वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट क्या है? तो चिकनकारी एवं जरी जरदोजी, चिकनकारी एवं जरी जरदोजी, ठीक है, ध्यान रखेंगे ये क्या है, लखनऊ का वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आगरा में Vijay Sharma memorial UP east zone selection badminton tournament के अंडर 19 में नीर नेहवाल और पुरुष एकल वर्ग में चिराग सेठी चैंपियन बने। ये दोनों किस शहर से हैं? तो ये दोनों जो है नोएडा से हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट होगा। बैडमिंटन एसोसिएशन आगरा द्वारा उत्तर प्रदेश के सबसे बड़े टूर्नामेंट में Vijay Sharma memorial east zone selection का 30 जून से 3 जुलाई तक एकलव्य स्पोर्ट स्टेडियम में आयोजन किया गया। ठीक है, कौन सी प्रतियोगिता? तो ध्यान रखेंगे Vijay Sharma memorial east zone selection ये प्रतियोगिता है, इसका जो है आयोजन किया गया 30 जून से लेकर के 3 जुलाई तक। 3 जुलाई 2022 को आगरा में Vijay Sharma memorial UP east zone selection badminton tournament के अंडर 19 में नोएडा के जो हैं नीर नेहवाल और पुरुष एकल वर्ग में नोएडा के ही चिराग सेठी चैंपियन बने। इस टूर्नामेंट में विजेता खिलाड़ियों को एक लाख रुपए का पुरस्कार वितरित किया गया। तो ध्यान रखेंगे कि बैडमिंटन एसोसिएशन आगरा द्वारा जो उत्तर प्रदेश के सबसे बड़े टूर्नामेंट है Vijay Sharma memorial east zone selection का आयोजन किया गया 30 जून से 3 जुलाई तक। और इसमें जो है देखा जाए कि पुरुष एकल वर्ग में कौन चैंपियन रहा, तो यहाँ पर देखेंगे आप चिराग सेठी जो है पुरुष एकल वर्ग में ये चैंपियन रहे जो कि नोएडा के हैं। और नीर नेहवाल, इनका नाम भी ध्यान रखेंगे, ये जो है तो ये जो है अंडर 19 में चैंपियन बने। ठीक है, तो दोनों का नाम ध्यान रखेंगे। जो ये टूर्नामेंट है Vijay Sharma memorial UP east zone selection badminton tournament, इसमें अंडर 19 में जो चैंपियन बने हैं वो नोएडा के नीर नेहवाल, और जो पुरुष एकल वर्ग में चैंपियन बने हैं वो है नोएडा के चिराग सेठी। ठीक, तो ध्यान रखेंगे। और दोस्तों नोएडा से अगर बात की जाए कि नोएडा किस डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, तो गौतम बुद्ध नगर जिले में ये पड़ता है। और गौतम बुद्ध नगर जो जिला है इसका वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट क्या है, तो रेडीमेड गारमेंट ये जो है गौतम बुद्ध नगर का एक जिला एक उत्पाद है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसने मिस इंडिया वर्ल्ड 2022 का खिताब अपने नाम कर लिया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B Sini Shetty. यहाँ पर आप इनकी इमेज देख सकते हैं, यह सिनी शेट्टी जो कि मिस इंडिया वर्ल्ड 2022 की विजेता रही। कर्नाटक की हैं ये सिनी शेट्टी और इन्होंने जो है मिस इंडिया वर्ल्ड 2022 का खिताब जीता। दोस्तों राजस्थान की जो रूबल शेखावत है ये फर्स्ट रनर अप रही, इनका नाम भी ध्यान रखेंगे। और जो उत्तर प्रदेश की हैं ध्यान रखेंगे सिनाता चौहान, ये जो है सेकेंड रनर अप इन्हें घोषित किया गया। इस बार की तरह हर बार की तरह जो है इस बार भी मिस इंडिया की जो प्रतियोगिता है ये काफ़ी कड़ी और मज़ेदार रही, क्योंकि इसमें जो है छह जजों के पैनल ने सभी पहलुओं को ध्यान में रखते हुए एक विजेता को चुना है। तो ध्यान रखेंगे 2022 की मिस इंडिया वर्ल्ड 2022 की जो विजेता है वो कौन रही, तो कर्नाटक की हैं सिनी शेट्टी। देखिए नाम ध्यान रखेंगे और कहाँ से हैं वो भी ध्यान रखेंगे। तो सिनी शेट्टी और ये हैं कहाँ की, तो कर्नाटक की। ठीक है, और वहीं जो फर्स्ट रनर अप रही उनका नाम भी ध्यान रखेंगे, तो राजस्थान की रूबल शेखावत ये फर्स्ट रनर अप, और जो सेकंड रनर अप रही वो कौन है, तो उत्तर प्रदेश की सिनाता चौहान, ये जो है सेकेंड रनर अप रही हैं। दोस्तों मिस इंडिया 2021 की जो विजेता थी मनसा वाराणसी, इन्होंने जो है मिस इंडिया 2022 की जो विजेता है सिनी शेट्टी, इन्हें क्राउन पहनाया है। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे आप।
तो ये क्वेश्चन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे कि मिस इंडिया वर्ल्ड 2022 की जो विजेता है वो कौन रही, तो सिनी सेट्टी जो कि कर्नाटक की हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य की महिलाओं के लिए नारी को नमन योजना शुरू की है? तो नारी को नमन जो योजना है ये हिमाचल प्रदेश सरकार ने शुरू की है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों हिमाचल प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर, उन्होंने राज्य की महिलाओं के लिए नारी को नमन ये जो है योजना शुरू की है। यह योजना राज्य विधानसभा चुनाव से पहले की गई घोषणा के अनुरूप शुरू की गई है। हिमाचल प्रदेश सरकार ने राज्य सरकार की बसों में महिलाओं को टिकट की कीमतों में 50% की छूट देने की घोषणा की है। इस योजना के तहत हिमाचल प्रदेश जो सरकार है वो राज्य में महिलाओं को टिकट की कीमतों पर 50% छूट प्रदान करने के लिए सालाना 60 करोड़ रुपए खर्च करेगी। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे नारी को नमन जो योजना है ये किस राज्य से संबंधित है, तो हिमाचल प्रदेश से ये संबंधित है। और इसके अनुसार जो है क्या किया गया है, तो इसके अनुसार जो है हिमाचल प्रदेश राज्य में महिलाओं को जो है बसों में टिकट की कीमतों में 50% की छूट दी जाएगी इस योजना के तहत। तो ध्यान रखेंगे नारी को नमन ये जो योजना है कहाँ से संबंधित है, हिमाचल प्रदेश से ये संबंधित है। दोस्तों हिमाचल प्रदेश के अब यहाँ पर बात है तो हिमाचल प्रदेश से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं। तो देश की पहली स्नो मैराथन का जो आयोजन है ये कहाँ पर किया गया, तो ध्यान रखेंगे आप हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, ध्यान रखेंगे हिमाचल प्रदेश में जो है देश में पहली बार स्नो मैराथन का आयोजन किया गया। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे। और स्नो मैराथन यानी आप समझ सकते हैं बर्फ में जो मैराथन कराई गई उसका आयोजन। अटल सुरंग ये कहाँ से संबंधित है, तो ये भी हिमाचल प्रदेश में है। ठीक है, ध्यान रखेंगे आप हिमाचल प्रदेश में है अटल सुरंग। और राष्ट्रीय उद्यान की अगर बात की जाए हिमाचल प्रदेश में कौन कौन से राष्ट्रीय उद्यान है, तो पिलघाटी राष्ट्रीय उद्यान और ग्रेट हिमालयन राष्ट्रीय उद्यान, ये प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान है हिमाचल प्रदेश के। और एक क्वेश्चन और ध्यान रखेंगे कि ई कैबिनेट लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है, तो ई कैबिनेट लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बना है हिमाचल प्रदेश। तो ये ध्यान रखेंगे। और एक अभी योजना नारी को नमन, ये योजना भी हिमाचल प्रदेश ने शुरू कर दी है। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र एनटीपीसी द्वारा किस राज्य में पूरी तरह से चालू किया गया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, तेलंगाना। दोस्तों भारत का सबसे बड़ा तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र एनटीपीसी द्वारा जो है रामागुंडम तेलंगाना में पूरी तरह से चालू किया गया। इस सोलर प्लांट की क्षमता कितनी है, तो 100 मेगावाट इसकी क्षमता है। ये उन्नत तकनीक और पर्यावरण के अनुकूल सुविधाओं के साथ संचालित है। यह परियोजना जलाशय के 500 एकड़ में फैली हुई है। इस परियोजना को उनचास ब्लॉकों में बांटा गया है और प्रत्येक ब्लॉक में 2.5 मेगावाट की क्षमता है और प्रत्येक ब्लॉक में एक फ्लोटिंग प्लेटफॉर्म और ग्यारह सौर मॉड्यूल का मैट्रिक्स शामिल है? तो दोस्तों ध्यान रखेंगे, ये क्वेश्चन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि भारत का सबसे बड़ा तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र जो है ये एनटीपीसी द्वारा पूरी तरह से कहां पर चालू किया गया, तो रामागुंडम तेलंगाना में जो है भारत का सबसे बड़ा तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र पूरी तरह से चालू किया गया है। इस सोलर प्लांट की क्षमता कितनी रहेगी, तो ध्यान रखेंगे 100 मेगावाट इसकी क्षमता रहेगी। और ये जो परियोजना है ये कितने जगह में फैली हुई है, तो 500 एकड़ में ये जो है फैली हुई है। तो ध्यान रखेंगे आप, तेलंगाना जो है ये भारत का सबसे बड़ा तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने वाला राज्य बन गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जसप्रीत बुमराह ने टेस्ट क्रिकेट में एक ओवर में कितने रन बना करके विश्व रिकॉर्ड बनाया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी 29 रन। यहां पर आप इनकी इमेज देख सकते हैं, यह है जसप्रीत बुमराह। दोस्तों भारत के कप्तान जसप्रीत बुमराह ने स्टुअर्ट ब्रॉड के खिलाफ 29 रन बनाकर के टेस्ट क्रिकेट में एक ओवर में सबसे अधिक रन बनाने का विश्व रिकॉर्ड बनाकर महान ब्रायन लारा की उपलब्धि को एक रन से हरा दिया। यानी दोस्तों ध्यान रखेंगे, क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाएगा, क्योंकि जो जसप्रीत बुमराह हैं इन्होंने एक विश्व रिकॉर्ड बना दिया। कैसा विश्व रिकॉर्ड बनाया, तो ध्यान रखेंगे टेस्ट क्रिकेट में, ठीक है, यहाँ पर ये बात ध्यान रखेंगे, टेस्ट क्रिकेट में जो है एक ओवर में सबसे अधिक रन बनाने का विश्व रिकॉर्ड इन्होंने बनाया है और इन्होंने एक ओवर में जो है 29 रन बनाए हैं। और इससे पहले अगर बात की जाए कि किसका रिकॉर्ड था, तो ब्रायन लारा का ये रिकॉर्ड था जिन्होंने एक ओवर में 28 रन बनाए थे। तो एक रन से इन्होंने उन्हें हरा दिया है और ये जो विश्व रिकॉर्ड है ये जसप्रीत बुमराह के नाम पर हो गया है। विश्व रिकॉर्ड 18 साल तक लारा के पास रहा। उन्होंने 2003-4 में एक टेस्ट मैच में दक्षिण अफ्रीका के बाएं हाथ के स्पिनर रॉबिन पीटरसन के खिलाफ 28 रन बनाए थे, जिसमें 6 गेंदों पर 4 चौके और 2 छक्के शामिल थे। तो दोस्तों ध्यान रखेंगे, अब जो ये जो रिकॉर्ड है ये किसके नाम पर हो गया, तो जसप्रीत बुमराह जो कि भारत के खिलाड़ी हैं और इन्होंने जो है 29 रन बनाकर के टेस्ट क्रिकेट में एक ओवर में सबसे अधिक रन बनाने का विश्व रिकॉर्ड बना दिया है। और दोस्तों इन्होंने जो है जो विश्व रिकॉर्ड बनाया है वो स्टुअर्ट ब्रॉड के खिलाफ बनाया, ठीक है, ये बात भी ध्यान रखेंगे। और दोस्तों स्टुअर्ट ब्रॉड आपको याद होगा, स्टुअर्ट ब्रॉड कौन है, तो 2007 में जो पहले विश्व टी ट्वेंटी हुआ था उसमें एक युव एक ओवर में जो युवराज सिंह है उन्होंने 6 छक्के लगाए थे, तो ये उन्हीं की गेंदों पर लगाए थे। तो ये वही स्टुअर्ट ब्रॉड हैं जिनकी अभी जो है जिनके द्वारा फेंकी हुई गेंदों पर जो है एक ओवर में जो 29 रन बनाए हैं जसप्रीत बुमराह ने, तो ये नाम भी ध्यान रखेंगे आप, जसप्रीत बुमराह के नाम पर ये रिकॉर्ड हो गया है।
अगला क्वेश्चन है, स्वामी विवेकानंद की पुण्यतिथि कब मनाई जाती है? तो 4 जुलाई को जो है स्वामी विवेकानंद की पुण्यतिथि मनाई जाती है। दोस्तों 4 जुलाई को स्वामी विवेकानंद की पुण्यतिथि मनाई जाती है। स्वामी विवेकानंद कौन थे? तो ये एक दार्शनिक थे जिन्होंने पश्चिमी दुनिया में वेदांत और योग के आदर्शों को फैलाया है। इनका जन्म कहाँ पर हुआ था और कब हुआ था? तो ध्यान रखेंगे 12 जनवरी को इनका जन्म हुआ था अठारह में कोलकाता में। और इनका निधन कब हुआ? तो 4 जुलाई 1902 को उनतालीस वर्ष की अल्पायु में इनका निधन हुआ था। उन्होंने बेलूर मठ में गंगा नदी के किनारे रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। वह भारतीय संत रामकृष्ण के प्रमुख शिष्य थे। तो देखिए यहाँ से कई सारे क्वेश्चन हैं। एक तो स्वामी विवेकानंद की पुण्यतिथि कब मनाई जाती है? तो ध्यान रखेंगे 4 जुलाई को। इनका जन्म कहाँ पर हुआ? तो कोलकाता में 12 जनवरी अठारह को। इनका निधन कब हुआ? तो 4 जुलाई 1902 को उनतालीस वर्ष की आयु में। इसके साथ ही आपको ध्यान रखना है रामकृष्ण मिशन, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना जो है किसने की? तो स्वामी विवेकानंद ने बेलूर मठ में गंगा नदी के किनारे रामकृष्ण मिशन की स्थापना की। इसके साथ ही क्वेश्चन और पूछ लिया जाता है कि जो स्वामी विवेकानंद हैं इनके गुरु कौन थे? तो संत रामकृष्ण जो है इनके प्रमुख गुरु थे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में स्वतंत्रता सेनानी अल्लूरी सीताराम राजू की 30 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा का अनावरण किसने किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने। यहाँ पर आप ये प्रतिमा देख सकते हैं। दोस्तों स्वतंत्रता सेनानी अल्लूरी सीताराम राजू, अल्लूरी सीताराम राजू की 125वीं जयंती के अवसर पर 4 जुलाई 2022 को जो है ये मनाई गई और इसी अवसर पर जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं उन्होंने आंध्र प्रदेश में उनकी 30 फीट की कांस्य प्रतिमा का अनावरण किया। अल्लूरी सीताराम राजू 4 जुलाई अठारह सौ सत्तानवे को पैदा हुए, एक स्वतंत्रता सेनानी थे। तो दोस्तों ध्यान रखेंगे कि अल्लूरी सीताराम राजू कौन थे, ये कौन थे? तो ध्यान रखेंगे ये एक स्वतंत्रता सेनानी थे और इनकी जो है अभी 125वीं जयंती थी 4 जुलाई 2022 को और इसी के अवसर पर जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं उन्होंने कहां पर आंध्र प्रदेश में 30 फीट की कांस्य प्रतिमा का अनावरण किया है। दोस्तों अल्लूरी सीताराम राजू ये स्वतंत्रता सेनानी थे, ये क्यों प्रसिद्ध हैं? तो ध्यान रखेंगे कि पूर्वी घाट क्षेत्र में आदिवासी समुदायों के हितों के लिए जो ये अल्लूरी सीताराम राजू हैं इन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी है और उसी लड़ाई के लिए जो है इन्हें याद किया जाता है। दोस्तों इनके नाम पर एक विद्रोह है इनसे संबंधित, यानी जो चर्चा में रहता है, तो ध्यान रखेंगे कौन सा, तो रंपा विद्रोह, नाम ध्यान रखेंगे आप यहाँ पर रंपा विद्रोह, जो रंपा विद्रोह है ये इनसे जुड़ा हुआ है और इन्होंने इस जो विद्रोह है रंपा विद्रोह इसका नेतृत्व किया था और जो वहाँ के स्थानीय लोग हैं उन्हें जो है इन्हें किस नाम से जाना जाता है, तो मन्यम वीरुडु यानी कि जंगलों का नायक के नाम से जो है इन्हें जाना जाता है। तो ध्यान रखेंगे ये स्वतंत्रता सेनानी थे अल्लूरी सीताराम राजू, तो इनके नाम पर जो है अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 30 फीट की इनकी कांस्य की प्रतिमा का अनावरण किया आंध्र प्रदेश में।
अगला क्वेश्चन है, अब दोस्तों यहाँ से कुछ प्रतिमाओं से संबंधित क्वेश्चन देखते हैं जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा कौन सी है? तो ये आपको पता है statue, statue of unity, statue of unity जो है ये दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है। इसकी ऊंचाई कितनी है? तो ध्यान रखेंगे आप एक सौ बयासी मीटर इसकी ऊंचाई है। अगर बेस सहित देख लिया जाए तो 240 मीटर इसकी ऊंचाई हो जाती है। इसके साथ ही ध्यान रखेंगे इसकी लोकेशन, ये स्थित कहाँ पर है? तो ये कहाँ पर स्थित है? गुजरात में ये स्थित है। ठीक है, यहाँ पर ध्यान रखेंगे ये गुजरात में स्थित है और गुजरात में स्थित है। और ये किसकी प्रतिमा है? तो ये भी ध्यान रखेंगे सरदार वल्लभ भाई पटेल की ये प्रतिमा है। अगला क्वेश्चन है, दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची प्रतिमा कौन सी है? तो ये है स्प्रिंग टेम्पल बुद्ध। ध्यान रखेंगे spring, spring temple, spring temple Buddha, ये जो है दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची प्रतिमा है। इसकी ऊंचाई कितनी है? तो एक सौ तिरपन मीटर, एक सौ तिरपन मीटर इसकी ऊंचाई है। और दोस्तों ये कहाँ पर है? तो ध्यान रखेंगे ये चीन में है। ये जो स्टैचू ऑफ यूनिटी है ये हमारे भारत में है। और जो दुनिया की सबसे ऊंची दूसरी प्रतिमा है ये स्प्रिंग टेम्पल बुद्ध है जो कि एक सौ तिरपन मीटर है। और ये है कहाँ पर? तो ये चाइना में है। और इसकी अगर बेस सहित देखा जाए, बेस सहित अगर देखा जाए तो दो सौ आठ मीटर हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, दुनिया की बैठी हुई सबसे ऊंची प्रतिमा कौन सी है? तो दुनिया की बैठी हुई जो सबसे ऊंची प्रतिमा है वो है ग्रेट बुद्ध ऑफ थाईलैंड। ध्यान रखेंगे great Buddha of Thailand, Buddha of Thailand जो है ये दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है, लेकिन कैसी? बैठी हुई प्रतिमा। तो ये बात भी ध्यान रखेंगे, ग्रेट बुद्ध ऑफ थाईलैंड। अगली है भगवान बुद्ध की शयन मुद्रा में दुनिया की सबसे लंबी प्रतिमा जो है कहां पर है? तो ध्यान रखेंगे बिहार के बोध गया, हमारे देश भारत की बात है, बिहार के बोध गया में जो है, बोध गया में भगवान बुद्ध की, अ, शयन मुद्रा में सबसे लंबी प्रतिमा है दुनिया की, बिहार के बोध गया में। और इसकी लंबाई कितनी है? तो 100 फीट लंबी जो है ये प्रतिमा है। स्टैचू ऑफ इक्वलिटी ये कहाँ पर है? तो ध्यान रखेंगे स्टैचू ऑफ इक्वलिटी जो है ये स्वामी, अ, रामानुजाचार्य की प्रतिमा है और ये है कहाँ पर? तो हैदराबाद तेलंगाना, हैदराबाद, हैदराबाद तेलंगाना में ये प्रतिमा स्थापित है। Statue of knowledge Latur Maharashtra में, ध्यान रखेंगे लातूर महाराष्ट्र में ये प्रतिमा है। और ये प्रतिमा किसकी है? तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर यानी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की ये प्रतिमा है, स्टैचू ऑफ नॉलेज। तो ये सारी प्रतिमाएं जो हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सभी के नाम अच्छे से याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में भगवान परशुराम की इक्यावन फीट ऊंची प्रतिमा स्थापित की गई? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, Arunachal Pradesh में। अरुणाचल प्रदेश राज्य में स्थित परशुराम कुंड और लोहित नदी के मध्य स्थित पर्वत की चोटी पर चिरंजीवी परशुराम की इक्यावन फीट की विशाल पंचधातु की मूर्ति स्थापित की गई। इस कुंड के संरक्षण और संवर्धन के लिए केंद्र सरकार ने 40 करोड़ रुपए आवंटित किए।
विप्र फाउंडेशन भगवान परशुराम की मूर्ति वहीं स्थापित करेगा, जिसमें तकरीबन 11 करोड़ रुपए राशि खर्च होगी। तो दोस्तों ध्यान रखेंगे, अगर आपसे पूछा जाए कि भगवान परशुराम की जो इक्यावन फीट ऊंची प्रतिमा है जो कि पंच धातुओं से बनी हुई है, ये कहाँ पर स्थापित की गई, तो अरुणाचल प्रदेश में ये स्थापित की गई है। कहाँ पर, तो ध्यान रखेंगे परशुराम कुंड और लोहित नदी के मध्य स्थित पर्वत चोटी पर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में महाराष्ट्र के विधानसभा अध्यक्ष निम्न में से किसे नियुक्त किया गया? तो राहुल नार्वेकर को जो है महाराष्ट्र के विधानसभा अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। दोस्तों महाराष्ट्र में विधानसभा स्पीकर को लेकर भी काफी खींचातानी रही और इसी बीच जो बीजेपी विधायक हैं राहुल नार्वेकर, इन्हें जो है स्पीकर चुन लिया गया। कांग्रेस नेता नाना पटोले के पिछले साल पद से इस्तीफा देने के बाद से अध्यक्ष का पद खाली पड़ा था। डिप्टी स्पीकर नरहरि जिरवाल कार्यकारी अध्यक्ष रहे। बीजेपी विधायक नार्वेकर का शिवसेना और एनसीपी से गहरा नाता रहा। नार्वेकर एनसीपी के वरिष्ठ नेता रामराजे निम्बाल निम्बालकर के दामाद भी हैं। तो दोस्तों ध्यान रखेंगे कि महाराष्ट्र में जो विधानसभा स्पीकर है वो किसे बनाया गया है, तो बीजेपी के विधायक हैं राहुल नार्वेकर, इन्हें जो है विधानसभा का स्पीकर बनाया गया। और ध्यान रखेंगे कि महाराष्ट्र में अभी मुख्यमंत्री जो है कौन बने हैं, तो एकनाथ शिंदे, ये जो है महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बने हैं। और किसने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री के पद से इस्तीफा दिया था, तो उद्धव ठाकरे ने इस्तीफा दिया था और उनकी जगह पर अब जो मुख्यमंत्री बने हैं वो एकनाथ शिंदे बनाए गए हैं। तो दोस्तों ये थे 5 जुलाई से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल के वीडियो को क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये रहा कल का क्वेश्चन, देश का पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट कहां पर लगेगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर था ऑप्शन नंबर ए था मथुरा, और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किए। ये रहा आज का क्वेश्चन, टेनिस में चारों ग्रैंड स्लैम में 80 मैच जीतने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने? इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और दोस्तों सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें और अगर अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.